हलो रों स्वागत है आप सभी के एक बार फिर दास्विल पाइंट इस्टीटूट इंदो और मैं आसा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉटेंट है मद्ध प्रदेश असिस्टेंट इंजिनियर 2023 की कम्प्लीट इंफोर्मे किस तरीके इस तैयारी करनी चाहिए कौन-कौन सब्जेक्ट इंपॉटेंट है सारी चीजे डिटेल इस वीडियो के अंदर डिसकस करने वाले है तो अगर आप पहली बार इलिजबल हो रहे हैं इसके अंदर या फांब भर नहीं आप तैयारी करनी की सोच रहे तो ये इस प की मद्द प्रदेश लोग से अध्याय जुलाई या अगस्थ में एक्सप्बेक्टिद कठा है युग आपको जो एक्जाम है वो जुलाई या अगस्त तक हो सकता है क्योंकि अभी 200-200 के आसपस वेकेंशी 260-270 वेकेंशी वेकेंट है जो कि आपको इस बार 2023 के अंदर देखने को मिलेंगी असिस्टेंट इंजिनियर के अंदर ठीक है तो वेकेंशी भी ठीक ठाक रहने वाली है प यहां से आपके पास अगर जुलाई भी एक्जाम होता है तो भी 6-7 मेने का टाइम बचा हुआ है जो कि यह एक्जाम आपसे मांगता है इतना आपको dedicated मेहनत करनी पड़ेगी basic से सारी चीजों को समझने के लिए ठीक है क्योंकि यहां पर आपको मद्द प्रदेश सब इंज सबसे पहली बात eligibility से related question रहते हैं कि सर eligible कौन होगा तो इसके अंदर वो aspirant eligible है जिनका civil engineering के अंदर या mechanical के अंदर या electrical के अंदर तीनी ब्रांच की विकेंसी जाती है तो यह तीनी ब्रांच के अंदर आपका जो है तो civil engineering में या आपने जिस भी ब्रांच से फार्म भरना है उस इसके अंदर फार्म नहीं भर सकते हैं यहां पर आप two cut बात लिखी रहती है कि यहां कि आपको जो है तो अगर फार्म भरना है तो आपके पास civil engineering में या किसी भी engineering जीज विवाग में आप फार्म भरना है उसके अंदर आपका complete होना चाहिए complete मतलब आपका exam होगे आपका result आ चुका है तो आप इसके अंदर फार्म भर सकते civil engineering डिगरी वाले बीटेक होना चाहिए या बी होना चाहिए आपके पास डिप्लोम वाली इसके लिए इलिजबल नहीं है ठीक है डिप्लोम वालों के लिए separate आप जईए वगएर की त्यारी कर सकते जैसे सब इंजिनेर या अगर आप त्यारी कर रहे है तो आपको टॉपिक क्लियर ली दिया हुआ है अगर आप त्यारी कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर ज्यादा हेल्फ होगी इस बार सब इंजिनेर में देखा भी गया थे जो एस्पिरेंट जिनके एसिस्टेंट इंजिनेर में जिनेर क्वालिफाई किया 2021 का वह अभी सब इंजिनेर की एक्जाम पर एक्सोदाश एक्सोपांस नंबर पा रहे है रीजन पत पेपर होता है, फ़ॉत्वाहbir हे पर एक एक ही पेपर होता है, इस फीपर को मोड होता है, ठीक है किसके अंदर होता है OMR seat के अंदर इनका paper होता है CBT exam नहीं होता है यहाँ पर computer based test नहीं होता OMR seat के अंदर आपको गोले भरने होते है 3 घंटे का पहला paper होता है जो आपका return test है जिसके अंदर आपके 1.500 question होते है ठीक है किते question होते है 1.500 question होते है 1500 question के अंदर आपका दो पार्ट के अंदर से levels divided होता है एक खंड आ बोलते हैं और खंड बा बोलते हैं खंड आ के अंदर आपका मद्धप्रदेश से GK वाला person आता है राश्टी एवं अंतर राश्टी इस तर का समान ने गया ठीक है MPG के, National GK और International GK ये तीनों पोच जाता है तथा इसके अंदर computer के भी कुछ questions होते हैं ठीक है कुछ इसके अंदर computer के भी question होते हैं ये वाला पार्ट से आपके आते हैं 50 question और दूसरा वाला पार्ट आप जिस भी branch से हैं जैसे आप अगर civil से हैं, mechanical से हैं या electrical से हैं इन messages भी branch हैं आप उसके आपके respective branch से 100 question हर question आपका तीन नंबर का है, यहाँ पर भी तीन नंबर का है मतलब 50,500 ये और 300 ये कुल मिलागर के साढ़े 400 नंबरों का आपका return test होता है ठीक है, इस return test के अंदर अगर आप qualify होते हैं ठीक है, ये कितना ये, इसके अंदर कितने लोग qualify करते हैं मतलब interview के लिए कितने लोग जाते हैं तो इसका सिंबाल सा है कि 3 गुना प्लस समान अंक ठीक है, 3 गुना प्लस समान अंक जो है तो qualify होते है इंटर्विव के लिए, मतलब ये जैसे वेकेंसी है आपकी कित्ती है 100 वेकेंसी है ठीक है 100 वेकेंसी है तो तीन गुना मतलब 300 लोग तो यह हो गए और जिनके समान अंखोंगे मालों 20 लोग के सेलेक्शन हो जाता है मतलब जिनके टॉप 100 जैसे 100 सीथ है तो जो टॉप 100 में आएंगे कटेग्री वाइज अलग लग चीज़े उसी साब से फिर आपके इसके अंदर सेलेक्शन होता है यह इसका एक्जाम पैटन है ठीक है यह इसका एक्जाम बहुत ही सुव्यवेस्थित ए मतलब यहांपास जो फार्मूला युष करते हैं आपको लिएक व्फारमूला के सुव्यवेस्था थीज ग … इस की मतलब 3 इक सुआज एक टेव्यवन पान का होता है उसका एक नम्बर होता है ₹ ट होता है उसका एक नमबर यहां पास फर्मूला यूज । यहां पे निचे दिया हुआ है आरी यहां पास क्या होता है चाही उत्तरों की संक्याइए बात वही है सबस्राइक नियात में आगlier मतलब फैटर्न आपको समय आ गया किस तरी के का पेटर्न होता है अगर आप काम की चीज़ मिल जाएगी 50 नमबर के इंटर्वी होता है इनके अंदर अगर मैं बात करता हूँ ठीक है यह वाले जो आपके टेंड टेस्ट होते हैं ठीक है यह जो आपके 450 नमबर के रिटेंड टेस्ट है इसमें अगर आप एक जनरल कंडिडेट है तो आपको 40% अंक लाना minimum है ठीक है minimum आपको qualifying marks 40% लाना पड़ेगा ठीक है 40% marks आपको minimum इसके अंदर लाने पड़ेंगे अगर आप किसी category से अंदर है तो आपको 10% की छूट मिल जाती 30% आपको लाना होगा ठीक है 40% आपको minimum criteria minimum number आपके 40% होनी चाहिए तभी आप qualify कर पाएंगे ठीक है इसके अंद किसके अंदर आपको 40% जो marks होते हैं आपके वो दोनों के अंदर होने चाहिए मतलब जो 300 number का paper technical का है यहां पर भी आपके 40% होने चाहिए और आपका जो date number का non technical है मतलब जिसके अंदर 50 question पूशे जा रहे हैं यहां पर भी आपके 40% होने चाहिए मतलब separate department जो separate खंड आ और ख general candidate है तो ठीक है तो यह चीज हो गई किसकी stage first के अंदर यह आप अगर qualify करते हैं इसके बाद आप qualify हो जाएं किसके अंदर interview के अंदर कोई qualifying marks तय नहीं है ठीक है interview के अंदर आप अगर qualify हो जाते है तो आपके डिपेंड करता आपकी personality आपके interview पर किते marks आते हैं वो interview marks आपके total raw marks made होते हैं इसके बाद आपकी merit बनती है अगर आप qualify करते हैं तो आप directly select हो जाएंगे ठीक है यह यहां से बनता है यहां पर कोई ऐसा नहीं कि आपको minimum marks लाने होंगे यह कोई criteria आपका जो है तो तय नहीं है overall marks आपका 500 का है ठीक है जैसे 500 नंबर में से जो आपकी vacancy उसके आप से अपकी merit बनती है और आपका selection होता है अब आपके मन में doubt आएगा कि सर यह 500 नंबर है इसमें से पिछला data क्या कहता है कि कितिन नंबरों पर selection हुए है ठीक है पिछला data क्या कहता है हम देख लेते हैं एक बार 2020 का result हमारे पास recently आया हुए है ठीक है 2020 का result मैं यहां पर द कि आपका result है recently उसके अंदर कित्ते जो है तो total cut off गई हुई है ठीक है यहां पर सको PDF में दिखा देता हूँ यह 2020 का आपके सामने result दिया हुआ है ठीक है यह official जो आपके यह वाला result है जो भी publish हुआ है यह result ठीक है इस result से अपने बनाया हुआ है यह एकदम official आप इसको भी द candidate का कित्ती cut off हो गई है अलग लग category के लिए तो general candidate के अगर मैं बात करता हूँ ठीक है तो unreserved category के अंदर देखते है total 324 का नंबर में जो हो तो selection हो गया था अब यह selection मतलब किसी भी department की बात है selection की बात है यहां पर अगर बात करेंगे PWD की तो उसकी खोड़ी cut off high जाएगी ठ ठीक है depend करेगा किसी department के उपर department की कटा फाई जाएगी minimum numbers है इतने पर आपको department allot हो गया था वो चाहे कोई सभी department हो ठीक है इतने पर आपको department allot हो गया था तो 324 नंबर पर general category यह unreserved category को allot हो गया थे कित्ते नंबरों में से 461 में से आप कहेंगे सर paper तो 500 का हो रहा है 461 कैस उसके अंदर आपकी marking होती है ठीक है तो बहुत सारे question delete किये गए इस वज़े से जो आपके total पूरांक बचे थे वह आपके 461 बचे थे तो 461 में से 324 नंबर कटाफ गई है ठीक है 500 में से नहीं है total cut-up आपकी 70% गई थी 2020 के अंदर unreserved category की ठीक है mail candidate की अगर OBC की बात करता ह थे 322 नंबर गई थी 79% इनका cut-up था ठीक है EWS candidate की 313 नंबर पर सेलेक्शन हुआ है 68% इनका cut-up एप्रोक्स है जिरो पॉइंट पर पूइंट पर पूशा आगे पीछे हो सकता है एप्रोक्स 100% क्रयात cut-up SC category mail candidate की आपकी 286 नंबर पर सेलेक्शन हुआ था 62% इनकी cut-up गई थी ठीक है आगे चलते हैं अपन किसके यह आपने screenshot ले लेना है ठीक है देख लीजिए कहने के मतलब यह यह दिखाने की region है कि अगर आप 2023 की तयारी को target कर रहे है तो आपके कितने target होने चाहिए आपको इनको देखना है आपको इतने number लाने यह नहीं देखना यह नहीं दे ठीक है अन-result category से है तो अब यह चुकि थोड़ा सा आकड़ा आगे पीछे होगा region यह कि जो रिजल्ट अभी 2020 का जारी हुआ है एक नर्मा अपो दिखाता हूं यह 2020 का भी जो रिजल्ट जारी हुए 87% पर जारी हो यहां पर देखे लिखा हुआ है 87% पर अभी क्योंकि Supreme Court पर केस है OBC केस वाला ठीक है अभी Supreme Court ने तो कह दिया है कि यह 87% जो आपको OBC को Reservation है वो 14% ही होगा अभी जो है तो यह result revised होगा और जो 13% जो और कंडिडेट है या तो जनरल पर जाएंगे या अगर कुछ और होता तो OBC के ही कुल मिलाकर कि अभी कटाप थोड़ा सा और decrease ह होगा ठीक 13% अभी रिजल्ट आने बचे हुए है ठीक है 13% अभी आने बचे हुए है तो अपने क्या एक मोटा माठी आपको safer side लेके चलना है तो मैंने बोल दिया यह वाला पन ने उठा लिया है तो आपको कम से कम 70% स्कोर करना पड़ेगा Assistant Engineer के selection के लिए ठीक है 70% आपको OVC 14% ही रहा तो निश्ची तोर पड़े थोड़ा सा और decrease होगा ठीक है तो यहापर आपको देख सकते हैं 70% तो आपको स्कोर करना ही पड़ेगा 80% आपको स्कोर करना पड़ेगी AWS के लिए 22% SC के लिए और 57% आपका ST के लिए अगर बात कर लेता हूँ पर इसकी फीमेल कटेगरी के अंदर फीमेल कटेगरी के अगर आप देखते हैं तो देखिए जनरल या बोल दो अन्रिजब्ट कटेगरी के अंदर आपका 297 नंबर में सेलेक्शन हुआ है ठीक है मतलब 44.4 ठीक है 44.4 दसंबलों चार्ज वहता आपका कटाफ गई है OBC के अंदर 299 नंबर पे हुआ है EWS के अंदर 281 नंबर पे और 250 नंबर पे SC का और 249 नंबर ST का आप इसको देख लिए एक बार परसेंटेज वाला क्राइटेरिया 64 परसेंट इनकी कटाफ है 63 परसेंट आपका OBC के अंदर आपका 60 परसेंट है ST कटेगरी का आपका 24 परसेंट और ST का 59 परसेंट पर देख रहे हैं ST कटेगरी के अगर कोई फीमेल एस्पिरेंट है तो उनका युआ है से दिमाग लगा करके मेहनद करें तो इस तरीके से अपने करना को कितना घृर्स कितना करना है तो इसको थोड़ा सा और दस दो तीन परसेंट आगे बढ़ा के देख लेज़ेगा तो यह आपको थोड़ा सो मान करके चलना है तो इसके होगी कम्प्लीट इंफॉर्मेशन से लेबस में और और दिखा देता हूं ठीक है से लेबस के अंदर क्या क्या चीजी होती है तो अप का जिस सेकेंड अग। है यह कौने यह नॉन टेक्निकल शॉर्मेशन है अधिया कर देखते है तो कौन कई से टॉप्लैंट और देखते है तो कौन कौनसे आप आप देखते हैं तो पुछे जाते हैं तो मैंने बताया 50 question total आने हैं यहां से 500 नमबरों के 50 by into 3 150 नमबरों के जिसके अंदर नेशनल भी है इंटरनेशनल भी है और MP का भी है और कुछ computer का पार्ट भी है ठीक है आप देखते हैं मद्धप्रदेश का इतिहास संस्कृति एबं साहित से question पुछे जा एबं त्योहार लोग संगीत एबं लोग कलाएं मद्प्रदेश के प्रमुख साहित कारुन की रचनाएं मद्प्रदेश के प्रमुख प्रयाटनिस्थल मद्प्रदेश के प्रमुख व्यक्तित्त मद्प्रदेश का भूगोल फिर भूगोल के अंदर से यह वाले question सारे संसाई घटना, मतलब करेंट अफैर वाला पार्ट, ये वालब का कवर होता है, मध्द प्रदेश की, मतलब करेंट अफैर आपका तीनों जखेस पूछा जाएगा, international भी है, national भी है, और मध्द प्रदेश भी है, ठीक है, मध्द प्रदेश की प्रमुख, मतलब महत्पूर्ण समुसाइग घटनाएं देश प्रदेश की प्रमुख खेल प्रतियोगिता पुरुसकार एबम खेल संस्ताएंれた उंसायोम कप्रतियोगिता की प्रमुख जनकल्यानकारी योजनाएं इसके बाद सूचनें प्रत्द्योगी जो कंप्यूटर वाला आपका आई टी था यह वाला पाट आप देख सकते हैं, electronics, computer, सुचना एबं संचार प्रिद्योगी की, robotics, artificial intelligence, एबं cyber security, e-governance, internet तथा social networking site और e-commerce, यह आपका computer वाला portion है, जो की आपका यह वाला पाट cover कर रहा है, यह total आपका 50 questions आपके non-technical portion से पूछे जाने हैं, यह वह वाला सलयवस है, ठीक है, आप जो आपका civil engineering का सलयवस है, एक बार civil engineering का सलयवस पर भी नजर डाल दीजी, ठीक है, यह आपका civil engineering का सलयवस है complete, ठीक है, इसके अंदर आपका total देखा जाया है, तो 10 unit रहते हैं, 10 unit से आपके जो तो question बनते हैं, बहुत defineable different सलयवस है, पहला structure analysis से question है, structure analysis के अंदर आपका toss और जो तो, ठीक है, toss और आपका sum दोनों बाला पार्ट इसके अंदर कभर होगा, degree of freedom अगेरा, static and kinetic and determination, principle of superposition, ठीक है, तो इसके अंदर दोनों चीजे कभर होगी, एक तो sum बाला पार्ट है, दूसरा आपका theory of structure बाला पार्ट है, ठीक है, इसके बाद आपका दूसरा steel structure है, RCC वाला पार्ट, RCC के अंदर भी देख रहे हैं, तगरा सलहावस है, RCC का, complete RCC, साथ में last में आपको, ठीक है, pre-stress concrete भी है, ठीक है, pre-stress concrete, इसके बाद, earth quick resistance design structure, और इसके बाद डिजाइन आप, machinery structure, machinery structure भी है, earth quick resistance design भी है, और pre-stress, साथ में आपकी RCC, ये complete आपका RCC का सलह सलहावस हो गया, इसके बाद construction planning and management, CPMN पार्ट वाला पार्ट भी है आपका, ठीक है, CPMN पार्ट वाला पार्ट complete है इसका, ठीक है, इसके बाद आपका environmental engineering, environmental engineering बहुत depth के अंदर आती है, ठीक है, आप देख सकते हैं, इसका syllabus, बहुत जाता depth के अंदर आपका environmental engineering पढ़नी है ओके, इसके बाद आपका water resource engineering ठीक, जिसको अपन irrigation बोलते हैं, ठीक है, water resource, basically इसके अंदर दोनों चीजी आ जाती है, water resource के अंदर, एक तो आपका irrigation वाला पार्ट भी है, और सांत में आपकी hydrology भी आ जाती है, ठीक है, water resource globe, available fresh water, ठीक है, यह आपकी groundwater hydrology हो जाती है, need of optimum, use of available water, scheme, drinking, irrigation, hydropower and multi-parabagi schemes, इसके बाद आपका irrigation से सारे, topic irrigation के सारे, इसके बाद आपकी hydrology, देखेंगे, कितनी depth के अंदर हो, कितना well defined saliva से इसका, ठीक है, तो इसमें आपको अगर successful होना है, तो बहुत depth में CG को पढ़नी पढ़ेंगी, जैसे groundwater, देखने, groundwater बहुत ही depth के अंदर पूँच रहें, ठीक है, classes है, आपका availability, आप soil moisture है, अक्यूफर्स है, confined, unconfined, मतलब detail के अंदर है, सारी चीज़े आपको cover करनी है, फिर आपका storage schemes है, divergent schemes है, distribution systems है, ठीक है, distribution system है, water logging है, river training है, यह बाला चीज़े बहुत depth के अंदर है, ठीक है, तब यह वाल टापिक को है, water resource engineering देख रहें, बहुत depth के अंदर इनको आपको चीज़े को, एक एक topic को cover करना है, इसके बाद आपको आता है, floor mechanics, floor mechanics के अंदर आपकी machine वाला पार्ट नहीं आता है, कि वाला आपको floor mechanics वाला पार्ट पढ़ना है, floor machines यहाँ पर नहीं आते है, ठीक है, तो यह वाला है, open channel वाला point of crossing, ठीक है, तो यह आपको जो है, तो railway वाला पार्ट आपको complete कवर करना है, 8 unit है, नौमी आपको पूरा highway engineering, ठीक है, complete आपकी highway and airport, देखो airport जनरली आपको किसी अनिक जांबे देखने को नहीं मिलता है, उतनी question, ठीक है, SSCJ वेगर हम दूत नहीं आते काद आ गए तो, यहा इंडेक्स प्रोपर्टी, आप स्वाइल, क्लासिफिकेशन, पूरा लगभा करें, पूरी स्वाइल मेकेनिक्स आपको कवर करनी है, ठीक है, बहुत detail के अंदर है, बहुत depth के अंदर, सारी चीजी इस केंदर कवर करनी है, ठीक है, आपको इसके अंदर 2-3 subject नहीं दिखे हों और यह पकड़ बनाने के लिए आपको चाहिए एक sufficient time, अगर आप 2-3 exam के त्यारी कर रहे है, यह best time है, इन concept को develop करने का, क्योंकि आप building material तो last में रट भी सकते हो, थोरी वाले subject तो रट भी सकते हो, लेकिन आपको अगर question बनाने है, डिजाइन वाले subject के, तो उसके अंदर आ अगर आप इसके exam को focus कर रहे हैं, तो 3-4 घंटे, 5 घंटे dailys की classes लिजे, इनके PYQ solve करिए, ठीक है, इसके बाद यह आपके exam पे अच्छी पकड़ हो सकती, क्योंकि कटाप भी आप देख रहे हैं, अगर आप एक अंदर रिजर्प्ट categories हैं, तो आपको 70% at least लाना ही पड़ कि अगर मेरा interview खराब भी जाता है, तो भी मेरा selection ना रुके, तो आपको तो focus इस 4-4-4-100 पड़ी पहले करना है, अगर आप एक general category के aspirant हैं, तो आपको 30-300 आप पहले से इतना margin लेके चलिए, अगर interview खराब भी गया, 10-20-30 नमर जितने भी मिलें इंटर्वी में, वो plus point होने चाहिए, तो आपकी rank बन जाएगी, ठीक है, वार्कि आपको focus कहां पे करना है, ये main जो 4-400, 4-400 नमर आपका ये इसके अंदर पकड़ होनी चाहिए हर subject के अंदर, जो कि आप अभी बना सकते हो, ये मौका बहुत अच्छा है, ठीक है, अभी बनाने के लिए, अब इसके लि क्या क्या दिया हुआ है, आप एक बार समाझ लिजिए, इसकी validity किते 2 साल की है, ठीक है, validity इसकी 2 साल की है, recorded lecture, एक तो classes daily update हो रही है, साथ में आपको 2 साल की इसकी validity मिल रही है, ठीक है, आप कितने भी बार देख सकते हो, आप क्यों पर depend करता है, students are advised to watch demo lectures, आपको अगर आप आपको इसका demo lecture देखना है, जो कि इस वीडियो के नीचे link मिल जाएगी, उसमें जाकर के आप पहले proper demo lecture देख लीजिए, ठीक है, अगर आप संतुष्ठ है, देन आप जाइन कर सकते हैं, ओके, इसके अंदर आपको क्या है, जो है आप से levels कबर कर रहे हैं, बहुत ही depth के अं अब यह आप क्या है ना, थोड़ी तैयारी करी हुई, इसका भी form बर दिया, यह जब vacancy आगे, इसका भी form बर दिया, फिर उसके लिए थोड़ा सा पढ़ लिए, एक बार लग के civil engineering पढ़ लिजे, इसके बाद फिर कोई भी exam आई, AEE, JEE, ESE, क्या आई, gate दीजे, कोई भी पारना, थोड़ा सामने pattern change कर दिया, क्या है, जैसे अपने student को बोलते हैं, कि यार, आपना हम कोई chapter cover करवादे हैं, अब आप उसके PYQ लोगा लिजे, एक तो वो PYQ solve नहीं करते हैं, वो अपना रिवाइच करते रहते हैं, और जब तक आप PYQ solve नहीं करेंगे, आप कितनी अगर आपने पहरा chapter SFD और BMD पढ़ा, ठीक है, SFD और BMD पढ़ा, तो ये chapter आपको cover करने के बाद, इसके जितने भी PYMQs बन रहे हैं, PYMQs बन रहे हैं, अलग-लग exams के अंदर, वो exam है, आपकी जैसे MPPSC का ही paper हुआ है, ठीक है, दूसरा आपका, जैसे ESE का paper हुआ है, ESE क इतने सारे PYMQs खुदी करवा के इस बार दे देंगे, आपके course के अंदर ही डाल के देंगे, ताकि आपको अब एक्स्टर मेहनत करनी ना पड़े, जो पढ़ा दिया, जितना पढ़ा दिया, बस उतने ही पढ़ लेना है, PYMQ भी सारे हमी नहीं कर देने, ठीक है, उन किस बैच के बाद कुछ बचेगा नहीं है आपका civil engineering के अंदर, ठीक है, content के अंदर क्या है, सभी subject की video lectures कवर होंगे, take and or non-take, दोनों चीज़े, ठीक है, किसके साथ, by subject expert faculties, faculties के बारे मैं आपने कई बार देख भी लिया, आपने demo lectures भी देखे होंगे, चैह पी user क्यों, प्र हर subject का chapter बाइज, इसके बाद आपकी personal guidance तो ही है, आप अपने जाके faculty से dietly बात कर सकते हैं, कहीं पर कोई doubt आ रहा है, आप उनसे dietly clear कर सकते हैं, doubt session proper available है, तो इस सारी facilities हम इस बार इस batch के अंदर दे रहे हैं, dedicated, ठीक है, ताकि आपको कहीं पर भी आप कोई चीज़े लैक ना क आपको लंबा टाइम देना पड़ेगा, आप जुकि वहाँ पर क्या है, आपके concept में पकड़ होनी चाहिए, क्योंकि जो subject का weightage है, वो ऐसे weightage subject का है, ज्यादा जिनका आपको अगर in-depth knowledge नहीं तो आप question नहीं बना पाऊ, question गलत हो जाएंगे, तो आपको इसके अंदर अपन otherwise possible नहीं है, बिल्कुल भी, ठीक है, एक चीज़ और में दिखाना चाहते हूं, यह जो foundation, बैच है, अब कहेंगे, सर क्या यह सिर्फ काम AE के अंदर, देखो, क्या है, civil engineering सेम होती है, अब फिचाए के लिए पढ़ो, किसी भी exam के लिए पढ़ो, civil engineering सेम है, एक बार in-depth कफर कर लिए अच्छे से, ठीक है, MPPSC दे लिया, इसके बाद, अब RRBG लगा हुआ है, आने को, RRBG हो सकता है, आपका, माई यून के अंदर RRBG आजाए, उसका एक जाम जाएगा, आपका 2-4 मेने, मतलब होई, अगस्तने अक्टूबर नॉमबर के अंदर, RRBG देंग आपको इसकी हिसाब से कभर करना है, बाकि जो extra subjects हैं, complete civil engineering के अंदर, उसके भी video lectures हम आपको provide करेंगे, बट पहले आपको कभर करना है, किसका MPPSC AE का, focus हमारा इस पर है, बट अब अब चुब क्योंकि आपको आगे चल के आप ये exams भी देने वाले हो, इनके video lecture भी हम आपको इ video lecture, basic to advance, objective type questions मैंने किसके करवाने यहीं बता दिये, आपके notes आपको proper, ठीक है, और आपका non-tech किसका cover होगा, non-tech आपका चुकी focus MPPSC पर है, इसका complete take plus non-tech cover होगा, fold out support तो रहे गई हमारा private telegram group है, validity 2 साल की है, आप यहाँ पास इसका tenor देख सकते हैं, कौन subject को किते घंटे ठीक है, तो strength आप material आपका कबार हो रहा है, लगभग 75 घंटे के अंदर या आर्स के अंदर है, ठीक है, 75 आर्स के अंदर, इसी तरीके से आपका theory आप ही structure है, RCC आपकी देख सकते हैं, pre-stress concrete है, design आप ही steel structures है, geotechnical engineering, environmental engineering, fluid mechanics, open channel flow है, hydraulic machine, अब जो कि आपको AE के ले अंदर तो पहले तो यह नहीं पढ़ाया जाए, क्योंकि AE के अंदर यह नहीं पूछा जा रहा है, इसको अपन बाद में कभर करेंगे, surveying बाला part है, लेकिन अभी नहीं पूछा जा रहा है, इसको बाद में कभर करेंगे, irrigation engineering 40, यह जो की water resource engineering के एक पार है, यह आपका engineering hydrology है, highway engineering है, railway engineering है, bridge and airport है, ठीक है, okay, estimation and costing यहाँ पर नहीं पूछी जा रही, बाद में कभर करेंगे, okay, building construction बाद में, आपका यह CPM impact वाला part अभी कभर होगा, जितने आपके focus हैं, पहले MPPS CAE के अंदर, वो सारे topic अभी होंगे, then जो आपके बच जाते हैं, subjects, उनको अपन बाद में कभर कर इस लगभग साढ़ी 800 घंटे का course हो रहा है, plus minus 100 हो सकता है, 800 घंटे आपको लगभग, 800-900 घंटे के बीची जो है, तो course जाएगा, ठीक है, अभी यह उफर वैलिड है, आप अभी इसका उठा सकते हैं, lab इस prize पर, कहाँ पर, चुकि इसकी validity भी दो साल के तक की है, दो साल आ ठीक है, और complete civil engineering MPPSC का cover होगा, tech plus non tech, साथ में जो other subject है, other exams के लिए वह भी cover होगे, ठीक है, जो old students हैं, हमारी जैसे जो अभी sub engineer का batch लिये हुए थे, इसके बाद आपने इस से पहले कुछ भी batch लिया हुआ है, sub engineer का, हमारे the civil point app से कुछ भी लिया है, TO का batch लिया है, sub engineer का लिया हमारे के तरफ से आपको कुछ extra offers हैं, ठीक है, कुछ extra offers हैं, ये cable offer उनी के लिए है, जो जो ने पहले से कुछ लिया हो, कोई batch लिया हुआ, उन्होंने जितना भी amount पे किया हुआ है, जितना भी amount उन्होंने 10 will point पे किया हुआ है, उसका 50% इस price पर, ये जो 999 आपको दिख रह जाएगा, ठीक है, इसके लिए आपको एक special process करनी होगी, वो ये है, किस WhatsApp नमबर पर 9340-888-429, इस WhatsApp नमबर पर contact करना होगा, और आपको अपना जो received मिला है, आपको जब आपने course जोईन किया, वो आपको send करना होगा, सर आपको सारी process समझा देंगी, या इस नमबर पर आप call कर लिजिएगा, वो आपको सारी process समझा देंगी, कैसे कैसे आपको एक special coupon code दिया जाएगा, आपके लिए, ठीक है, तो इस पर आपको special off मिल जाएगा, यहाँ पर आप जा करके join कर सकते हैं, ठीक है, तो यह है आपका complete information, MPPSC Assistant Engineer का, आप कुशेंगे sir, कौन सी faculty आप कहां पढ़ा रहे हैं, और दूसरे हमारे प्रभावसर हैं, बहुत तगड़ा पढ़ाते हैं, उनकी demo lecture आप हमारे YouTube चैनल के अंदर देख सकते हैं, अभी और भी आएंगे, उनकी भी qualification में कोई कमी नहीं होगी, कोई कमी हमने छोटने, इस बार MPPSCAE के अंदर, येकिन मानिए, बह बहुत तगड़ा बैस लिकर के आए हैं, बस आपको 7-8 मिने टाइम देने हैं, एक बार दे के देखिएगा, ये किन बोल रहा हूँ, जिंदिगी में दुवारा civil engineering आपको नहीं पढ़नी पढ़ेगा, और ना कोई exam आपको रुखेगा, बस ये ना, रुखने का रीजन ये क आपने थोड़ा-थोड़ा पढ़ा हुआ है और जाके पस exam दे रहे हैं, ठीक है, थोड़ा-थोड़ा पढ़ा हुआ exam दे रहे हैं, ठीक है, तो इस बज़े से जो है तो आप lag कर सकते हैं, इसलिए आपको अभी यहाँ पर पढढ़िए, detail के अंदर समझे, ठीक है, और इस exam के अंदर आप बहुत अच्छा कर सकते हैं, इसकी वेकेंसी आपको जनवरी यह फरवरी के अंदर दिख जाएगी आती हुए, यह दिख जाम आपको जुलाई से अगस्त, बहुत अच्छा टाइम चल रहे हैं, ठीक है, अगर आप MPPSC को टारगेट कर रहे हैं, तो यह हमारी इनका आप देख सकते हैं, यह इनकी complete qualifications है, ठीक है, और बाकि अगर आप प्रभावसर के देख सकते हैं, उनकी भी separate classes अवेलबन यूटूब के अंदर, ठीक है, वो भी आप उनकी चिक कर सकते हैं, ठीक है, बाकि आज की complete information वीडियो, आपको कैसी लगी, आप बता सकते हैं, क अगर आपको सही है, complete analysis वाले PDF चाहिए, तो नीचे telegram group का हमारे link है, नाम है आपका the civil point underscore indoor, ठीक है, the civil point underscore indoor, इसको जरूर जोइन कर लिजेगा, कोई भी update होती है, यहाँ पर आपको इसका update मिल जाता है, ठीक है, तो आसा करता हूँ, आपको information पसंद आई होगी, ठीक है, लग इसके साथ जुड़ करके, बहुत अच्छी तैयारी कर सकते है, इस बार AE की, ठीक है, क्योंकि मौका अभी है, और यही time है आपका तैयारी करने का, ठीक है, तो आसा करता हूँ, आपको सारी चीज़ समझ में आई है, अगर इसके बाद भी कोई doubt है, कि सार कोई और personal information ठीक है, courses आपको कहाँ पर बिलेंगा, आपको जाना पड़ेंगा, एक दा सिभील पॉइंट आप के अंदर, Google Play Store से जा करके आप download कर सकते है, और इस टोर पर जाके आप सर्च कर सकते है, अपना foundation badge, ठीक है, ओकी, तो आई होप आपको सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी, म